नमस्कार दोस्तों, BSA Tricky Classes में आपका स्वागत है। और आप लोग काफ़ी समय से डिमांड कर रहे थे कि LOWER PCS के PRACTICE SET, LOWER PCS के क्वेश्चन को कराया जाए, तो दोस्तों हमने शुरू कर दिया है LOWER PCS का PRACTICE SET और ये जो है उसका पार्ट वन है। आज से आपको डेली 25 क्वेश्चन मिलेंगे जो केवल आपके LOWER PCS के लिए होंगे और उसी पॉइंट ऑफ व्यू से उसी लेवल के बनाए जाएंगे। तो दोस्तों देर ना करते हुए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो को। तो दोस्तों शुरू करते हैं अपने PRACTICE SET का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन हमसे कह रहा है किन दो पर्वत श्रृंखलाओं यानी पर्वत श्रेणियों के मध्य कश्मीर घाटी स्थित है। आपको बताना है किन दो पर्वत श्रेणियों के मध्य कश्मीर घाटी स्थित है। तो ऑप्शन देखिए, अगर आप चुनते हैं ऑप्शन बी बृहत हिमालय एवं पीर पंजाल तो बिल्कुल सही है। बृहत हिमालय और पीर पंजाल के बीच स्थित है हमारी कश्मीर घाटी, तो ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलते हैं आगे। निम्नलिखित में से कौन ऑक्साई चीन का भाग है? दोस्तों उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन के बीच जब युद्ध हुआ था तो भारत का कुछ हिस्सा चीन ने कब्जा कर लिया और यही जो भाग है कश्मीर का ये कहलाता है ऑक्साई चीन। आपको बताना है ये किस श्रेणी यानी किस पठार के अंतर्गत आता है। तो ऑप्शन देख लीजिए, अगर आप चुनते हैं ऑप्शन डी लद्दाख पठार तो बिल्कुल सही है। ऑक्साई चीन जो है ये लद्दाख पठार का भाग है जिस पर कश्मीर जो चीन ने अधिकृत कर रखा है। ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला कौन सी है? सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला है अरावली पर्वत श्रृंखला। ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। अरावली भारत की ही नहीं बल्कि पूरे विश्व की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है और यह गुजरात, राजस्थान, हरियाणा व दिल्ली में फैली हुई है। इसकी लंबाई लगभग 600 किलोमीटर है। मैं फिर से बता देता हूँ, यह गुजरात, राजस्थान, हरियाणा व दिल्ली में फैली हुई है और इसकी लंबाई लगभग 600 किलोमीटर है। ऑप्शन बी यहाँ पर सब सही हो जाएगा। अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार है? आपको बताना है अरावली की पहाड़ियाँ और विंध्याचल की जो पहाड़ियाँ हैं उनके मध्य कौन सा पठार स्थित है। तो ऑप्शन देखिए, अगर आप चुनते हैं ऑप्शन ए यानी मालवा का पठार तो बिल्कुल सही है। अरावली और विंध्याचल के मध्य मालवा का पठार स्थित है। और आपको बता दें मालवा के पठार के उत्तरी छोर पर अरावली की पहाड़ियां हैं जबकि दक्षिणी छोर पर विंध्याचल की पहाड़ियां हैं और इसके पूरब में दक्कन का पठार है। मालवा पठार के उत्तर में अरावली, दक्षिण में विंध्याचल और पूरब में दक्कन का पठार है और इस प्रकार यहाँ पर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस तट से भारत का औसत समुद्र तल नापा जाता है? आप लोग जानते हैं हमारा जो औसत समुद्र तल है वो किस तट से नापा जाता है। भारत में कई समुद्र तट है। आपको बताना है सबसे पहले तो ये बात कमेंट बॉक्स में लिखकर कि भारत के कितने राज्य जो है तट रेखा से लगे हुए हैं, उनकी संख्या लिखकर बताइए। और जो औसत समुद्र तल नापा जाता है वो नापा जाता है चेन्नई के तट से, तो ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा।
निम्नलिखित में से किसे केप कॉमोरिन के नाम से भी जाना जाता है? केप कमोरिन के नाम से किसे जाना जाता है, ये आप देखिए ऑप्शन और बताइए फटाफट। अगर आप सुनते हैं ऑप्शन सी कन्याकुमारी तो बिल्कुल सही है। केप कॉमोरिन के नाम से कन्याकुमारी को जाना जाता है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। निम्नलिखित नदियों में से कौन सी एक यमुना की सहायक नदी नहीं है? देखिए यमुना की सहायक नदी नहीं है पूछा है, तो आपको बता दें बेतवा यमुना की सहायक है, चंबल भी यमुना की सहायक है, केन भी यमुना की सहायक है। रामगंगा नदी यमुना की सहायक नहीं है बल्कि ये गंगा की सहायक है। तो इस प्रकार ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। रामगंगा गंगा की सहायक नदी है ना कि यमुना की, ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। भारत में यरलुंगू जाम जांगबो नदी के नाम से किसे जाना जाता है? ये एक नदी का नाम है यरलुंग जांगबो नदी, यरलुंग जांगबो नदी, ठीक है। और आपको बताना है कि भारत में हम इस नदी को किस नाम से जानते हैं। ऑप्शन देख लीजिए। अगर आप चुनते हैं ऑप्शन सी ब्रह्मपुत्र तो बिल्कुल सही है। ब्रह्मपुत्र नदी को हम लोग जानते हैं यरलुंग जांगबो नदी, ठीक है, जिसे भारत में हम ब्रह्मपुत्र कहते हैं। मानस नदी किस नदी की उपनदी है? या क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि मानस नदी किस नदी की सहायक नदी है? तो आपको बता दें मानस नदी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। निम्नलिखित राज्यों में से सर्वाधिक प्राकृतिक आपदाएं आती हैं, यानी कौन सा भारत का ऐसा राज्य है जिसमें सर्वाधिक प्राकृतिक आपदाएं आती हैं? ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, ओडिशा। उड़ीसा भारत का एक ऐसा राज्य है जिसमें सबसे ज़्यादा प्राकृतिक आपदाएं आती हैं। यहाँ पर भूकंप भी आता है, चक्रवात भी आता है, सुनामी भी आती है, क्योंकि इसकी जो स्थिति है, भौगोलिक स्थिति वो इस प्रकार की है जिस पर के कारण यहाँ सबसे ज़्यादा प्राकृतिक आपदाएं आती हैं। तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, उड़ीसा। भूमि की उर्वरता बढ़ाने के लिए निम्न में से कौन सी फसल उगाई जाती है? दोस्तों कई बार ऐसा हो जाता है कि खेती करते करते भूमि की जो उर्वरता है, जो उत्पादन क्षमता है वो कम होने लगती है। फिर इस कारण हम उसमें एक कौन सी फसल उगाते हैं जिससे उसकी उर्वरता वापस आए जाए और उसकी उर्वरता बढ़ जाए। ऑप्शन देखिए, अगर आप चुनते हैं ऑप्शन सी उड़द तो बिल्कुल सही है। उड़द एक प्रकार की दाल है जिससे भूमि की उर्वरता बढ़ती है। अब आपको ये बताना है कमेंट बॉक्स में लिखकर कि उड़द जो है रबी की फसल है या खरीफ की फसल है, तो ये लिखकर बताइए। यहाँ पर ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। गंगा नदी के निम्नलिखित में से किस भाग को राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया है? देखिए गंगा नदी काफ़ी लंबी नदी है और इसके किस भाग को राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया आपको बताना है। ऑप्शन देखिए, अगर आप चुनते हैं ऑप्शन ए इलाहाबाद से हल्दिया तो बिल्कुल सही है। इलाहाबाद से हल्दिया तक का जो मार्ग है वो राष्ट्रीय जलमार्ग है, इलाहाबाद से हल्दिया, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन घुमक्कड़ नहीं है? घुमक्कड़ वो जनजातियां होती हैं जो खाने या रहने की तलाश में एक स्थान से दूसरे स्थान तक घूमती रहती हैं और अपना जीवन एक घूमने के तौर पर व्यतीत करती हैं। तो ऑप्शन देखिए, अगर आप चुनते हैं ऑप्शन ए पिग्मी, दोस्तों मैं आपको बता दूं पिग्मी जनजाति जो है ये दक्षिण अफ्रीका में पाई जाती है और ये घुमक्कड़ जनजाति नहीं है, बल्कि पिग्मी लोग बहुत ही कुशल शिकारी होते हैं और ये जो शिकार करते हैं उसे संग्रह करके रखते हैं, यानी ये एक संग्रहक जनजाति है, एक स्थान से दूसरे स्थान नहीं घूमती, बल्कि जो भोजन करती है, जो शिकार करती है, उसे थोड़ा बचा कर भी रखती है, संग्राहक जनजाति है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। जुल्लू एक जाति है जिसका संबंध किससे है? देखिए जुल्लू जाति का संबंध किससे है? ये है दक्षिण अफ्रीका से। ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। जुल्लू जनजाति दक्षिण अफ्रीका से संबंधित है। और आपको बता दें ये जनजाति अपने जो इनके क्या कहते हैं परिवेश है और जो इनकी संस्कृति है उसके कारण ये काफ़ी फेमस है। दक्षिण अफ्रीका बिल्कुल सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा देश गेहूं और चावल दोनों का संसार में सबसे बड़ा उत्पादक है? देखिए यहाँ पर दोनों की बात हो रही है, गेहूं की भी और चावल की। तो ऐसा कौन सा देश है जो सबसे ज़्यादा उगा रहा है गेहूं और चावल? ऑप्शन देखिए, ऑप्शन में चीन बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। चीन एक ऐसा देश है जो गेहूं और चावल के उत्पादन के मामले में दुनिया का सबसे नंबर एक का देश है। सबसे ज़्यादा गेहूं का उत्पादन और चावल का उत्पादन ये कर रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा चाय में नहीं पाया जाता है? चाय में कौन सा तत्व नहीं पाया जाता? ठीक है, तो थीन चाय में पाया जाता है, कैफीन भी पाया जाता है, टेनिन भी पाया जाता है। मार्फिन चाय में नहीं पाया जाता, मार्फिन हमें अफीम से प्राप्त होता है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ये चाय में नहीं पाया जाता। बाकी के तीन चाय में पाए जाते हैं। चाय का सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता दोनों ही भारत है। विश्व में मदिरा का बृहत्तम उत्पादन होता है, मतलब सबसे ज़्यादा जो मदिरा है, जो शराब है, वो कहाँ बनाई जाती है? तो आपको बता दें सबसे ज़्यादा शराब बनाई जाती है फ्रांस में। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, फ्रांस में सबसे ज़्यादा मदिरा का उत्पादन होता है। ग्रीन गोल्ड किसकी किस्म है? आपको बताना है ग्रीन गोल्ड क्या है, ये किस प्रकार की किस्म है। तो ऑप्शन देखिए, अगर आप चुनते हैं ऑप्शन डी चाय तो बिल्कुल सही है। ग्रीन गोल्ड एक प्रकार की चाय है और चाय का जैसे मैंने आपको बताया उत्पादन और उपभोक्ता दोनों में ही नंबर वन है भारत। क्याल क्या है? क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि क्याल क्या है। ठीक है, अब इसके ऑप्शन देख लेते हैं हम लोग।
ऑप्शन है तराई का मैदान, गंगा डेल्टा, दक्कन का पठार की रेगड़ या केरल के लैगून। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा, केरल के लैगून। आपको बता दें दोस्तों, केरल में कई प्रकार की लैगून झीलें पाई जाती हैं, जैसे कि वेम्बानंद और, और भी कई झीलें हैं, झीलें हैं केरल में, और उन झीलों को कहा जाता है क्याल। तो ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। भारत निम्नलिखित में से कौन दो भारतीय राज्यों की साझेदारी वाली झील है? आपको बताना है साझेदारी कौन सी झील करती है। तो पुलिकट झील बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन डी पुलिकट। पुलिकट झील आंध्र, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच साझेदारी करती है, यानी उनके दोनों के बीच सीमा पर स्थित है, उनकी सीमा बनाती है पुलिकट झील। कौन से दो राज्य? आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु। संकोश नदी किसकी सीमा बनाती है? आपको बताना है संकोश नदी भारत के किन दो राज्यों की सीमा बनाती है। तो अगर आप चुनते हैं ऑप्शन बी असम और अरुणाचल प्रदेश, तो बिल्कुल सही हो जाएगा। असम और अरुणाचल प्रदेश की सीमा बनाती है संकोश नदी। किशन गंगा किसकी एक सहायक नदी है? आपको बताना है किशन गंगा किसकी एक सहायक नदी है। ऑप्शन देखिए, अगर आप चुनते हैं ऑप्शन सी झेलम, तो बिल्कुल सही है, झेलम की सहायक नदी है किशन गंगा। दक्षिण भारत की नदियां प्रमुख रूप से निम्न में से कौन सा अपवाह तंत्र बनाती हैं? मतलब दक्षिण भारत की जो नदियां हैं वो किस तरीके से बहती हैं? ऑप्शन देखिए, अरीय, खंडित, वृक्षनुमा या जालीदार। तो आपको बता दें दक्षिण भारत की नदियां जो हैं वृक्षनुमा परिवाह तंत्र बनाती हैं, ये एक वृक्ष की तरीके बहती हैं। ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। कौन सा महत्वपूर्ण अक्षांश भारत को लगभग दो बराबर भागों में विभाजित करता है? आपको बताना है भारत का मतलब भारत को दो बराबर भागों में विभाजित करने वाला, बांटने वाला अक्षांश कौन सा है? तो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश जो है भारत को दो बराबर भागों में विभाजित करता है। और दोस्तों एक बात और बता दूं कि ये साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को ही हम लोग कर्क रेखा कहते हैं। ये कर्क रेखा हमारे भारत के आठ राज्यों से होकर जाती है। और कई बार क्वेश्चन ये पूछ भी सकता है कि कौन सी रेखा भारत को दो बराबर भागों में विभाजित करती है, तो आपको ध्यान रखना है कर्क रेखा। अक्षांश नहीं दिए हो सकते हैं तो रेखा का नाम दिया होगा, और ये साढ़े तेईस डिग्री उत्तर है कर्क रेखा। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में है? देखिए कर्क रेखा भारत को दो बराबर भागों में विभाजित करती है, आपको मालूम है।
ये रही कर्क रेखा और कुछ राज्य जो होंगे वो इसके उत्तर में स्थित होंगे और कुछ राज्य इसके दक्षिण में स्थित होंगे। तो आपको बताना है उत्तर में कौन सा राज्य है, दक्षिण में कौन सा राज्य है। तो दोस्तों यहाँ पर उत्तर में राज्य पूछा गया है, तो आपको बता दें कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है मणिपुर। ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये था इस प्रैक्टिस सेट का लास्ट क्वेश्चन। ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर आप इसी तरीके की वीडियो रेगुलर पाना चाहते हैं अपने UPSSSC के एग्ज़ाम के लिए, PCS लोअर के एग्ज़ाम के लिए, जहां मैं सारे PCS के आए हुए क्वेश्चन को कराऊंगा, जैसे कि UPPCS मेंस का यही क्वेश्चन था, RAS यानी राजस्थान सेवा का ये क्वेश्चन था। तो इस तरीके के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पिछली सिविल सेवा परीक्षाओं में आए हुए हैं, जैसे कि ये मध्य प्रदेश एग्ज़ाम में आए हुए क्वेश्चन है, तो अगर इस तरीके की आप सीरीज़ चाहते हैं तो प्लीज़ शेयर करिए, लाइक करिए और कमेंट करिए हमारे इस वीडियो सेक्शन में, और बताइए, फीडबैक दीजिए कि आपको ये वीडियोस कैसी लगी। धन्यवाद आप सभी लोगों का।